जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों रात के दो बजे हैं और हम लोग शुरू कर रहे हैं nucleophiles. तो आइए जानते हैं क्या होती है nucleophiles. Nucleophiles और nucleophilic reagents are electron donating species, example R O H, R N H two, C L minus, N O two minus etcetera. बच्चों केमिस्ट्री के अंदर कोई भी ऐसा मॉलिक्यूल या आयन जो इलेक्ट्रॉन दे सकता है, देता है, वो मॉलिक्यूल या आयन या स्पीसीज कहलाता है न्यूक्लियोफाइल या न्यूक्लियोफिलिक रिएजेंट। अब बात करें कि इनको न्यूक्लियोफाइल ही क्यों कहा जाता है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं न्यूक्लियोफाइल को हम लोग दो टर्म में, दो वर्ड में डिवाइड किया हुआ है, न्यूक्लियो प्लस फाइल। न्यूक्लियो जो है वो डेराइव हुआ है न्यूक्लियस से, और जो फाइल है ये डेराइव हुआ है हमारा ग्रीक वर्ड फिलस से, जिसका मतलब होता है लविंग, यानी फाइल का मतलब क्या हुआ, लविंग। तो न्यूक्लियोफाइल को न्यूक्लियोफाइल इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये न्यूक्लियस के साथ में एफिनिटी शो करता है या फिर न्यूक्लियस लविंग होता है। So nucleophiles are electron rich species which have great tendency to attack at electron deficient sites. अभी आपने देखा कि जो न्यूक्लियोफाइल होते हैं वो इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं बच्चों, और इलेक्ट्रॉन रिच होने के वजह से वो बहुत जल्दी अटैक करते हैं उन साइट पे, उन जगह पर जहां पे इलेक्ट्रॉन की कमी होती है। तो न्यूक्लियोफाइल हमेशा जो अटैक करेगा वो उस जगह पे करेगा, उस साइट पे करेगा जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगी, इलेक्ट्रॉन की कमी वाली होगी। ध्यान रखिएगा। Presence of lone pair of electrons make them electron rich. तो ध्यान रखिएगा न्यूक्लियोफाइल जो होते हैं वो रिएक्शंस के अंदर इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं कि वो इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं, और न्यूक्लियोफाइल का इलेक्ट्रॉन रिच होने का जो मेन रीजन है वो है प्रेजेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर, या सिंपली इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि हर एक न्यूक्लियोफाइल के पास में लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, जिसकी वजह से वो इलेक्ट्रॉन रिच होता है, और इलेक्ट्रॉन रिच होता है तो इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा उस साइट पे जहां पे इलेक्ट्रॉन की कमी होगी, और इसीलिए इसको बोला जाता है न्यूक्लियोफाइल। एग्जाम्पल से क्लियर करेंगे हम, आइए हमारे साथ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने न्यूक्लियोफाइल का रिएक्शन जो है वो दो सबस्ट्रेट पे या दो आयन के साथ में दिखाया हुआ है। तो आप देखिए यहाँ पर ये पहला जो स्टेप है, पहला जो रूट है उसमें तो रिएक्शन पॉसिबल हो रही है, लेकिन दूसरे रूट से रिएक्शन पॉसिबल नहीं है, इम्पॉसिबल है। यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यूक्लियोफाइल और कार्बोकैटायन के बीच रिएक्शन हो रही है और ये बना है हमारा प्रोडक्ट, सही बात है। और लेकिन यहाँ पर रिएक्शन नहीं हो रहा है, तो आप देख सकते हैं न्यूक्लियोफाइल जो है वो इलेक्ट्रॉन रिच है। आप यहाँ पे लोन पेयर देख रहे हैं जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन रिच है, और इलेक्ट्रॉन रिच है तो इलेक्ट्रॉन देगा, लेकिन उस साइड पे देगा जहां पे इलेक्ट्रॉन की कमी होगी। तो पहले वाले रूट में जो हमारा यहाँ पर ये जो आप स्पीसीज देख रहे हैं, आयन देख रहे हैं, ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। और आपको अभी बताया था ऊपर कि न्यूक्लियोफाइल हमेशा उस जगह पर अटैक करेंगे जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगी, जहां पे इलेक्ट्रॉन की कमी होगी। इसलिए पहले रूट पे रिएक्शन पॉसिबल हुआ है। न्यूक्लियोफाइल ने हमारा कार्बोकैटायन को रिएक्स इलेक्ट्रॉन दिया है, तो न्यूक्लियोफाइल हमेशा इलेक्ट्रोफाइल पर अटैक करेगा, लेकिन कार्बेनाइन जो होता है वो इलेक्ट्रॉन रिच होता है। ये खुद न्यूक्लियोफाइल का एग्जाम्पल है। तो न्यूक्लियोफाइल जो है वो दूसरे न्यूक्लियोफाइल के साथ में कभी अटैक नहीं करेगा क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन रिच ऑलरेडी है। ध्यान रखिएगा, न्यूक्लियोफाइल हमेशा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट साइट पे यानी कि इलेक्ट्रोफाइल पे अटैक करेगा, इलेक्ट्रॉन रिच या न्यूक्लियोफिलिक साइट पर नहीं। क्या ये आपको क्लियर हुआ है? तो चलिए फिर आगे बढ़ेंगे हम। Because of electron pair donating tendency, all nucleophiles are Lewis base. ध्यान रखिएगा, ये एग्जाम में क्वेश्चन भी आता है कि जो हमारे न्यूक्लियोफाइल होते हैं, जितने भी न्यूक्लियोफाइल हैं वो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करते हैं, और ये इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करने की जो टेंडेंसी है, आदत है nucleophiles की, ये बनाती है उनको लुईस बेस। तो सारे के सारे न्यूक्लियोफाइल जो होते हैं वो लुईस बेस का एग्जाम्पल है, लेकिन सारे लुईस बेस न्यूक्लियोफाइल नहीं हो सकते हैं, ये हम जानेंगे बाद में। चलिए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। Reactivity of nucleophile is known as nucleophilicity और न्यूक्लियोफिलिक स्ट्रेंथ। ध्यान रखिएगा बच्चों कि जो हमारे न्यूक्लियोफाइल होते हैं, जो उनकी रिएक्ट करने की टेंडेंसी है, जो उनकी पावर है, वो पावर न्यूक्लियोफाइल की कहलाती है nucleophilicity या न्यूक्लियोफाइल स्ट्रेंथ। जब हम दो न्यूक्लियोफाइल की रिएक्शन करने की पावर को या टेंडेंसी को कंपेयर करेंगे तो वहां पर यह प्रॉपर्टी कहलाती है nucleophilicity. आगे एग्जाम्पल के साथ क्लियर जरूर करेंगे हम। अब लेते हैं बच्चों टाइप्स ऑफ न्यूक्लियोफाइल। कितने टाइप का होता है न्यूक्लियोफाइल? तो न्यूक्लियोफाइल को क्लासीफाई करने के दो तरीके हैं। पहला है on the basis of charge और दूसरा है on the basis of donor atom. तो अगर चार्ज के बेस पे न्यूक्लियोफाइल को देखा जाए तो ये दो तरह के होते हैं। एक वो न्यूक्लियोफाइल जिन पे नेगेटिव चार्ज होता है और दूसरे न्यूक्लियोफाइल वो होते हैं जी जिन पे कोई चार्ज नहीं होता है, न्यूट्रल होते हैं। और अगर डोनर एटम के बेस पे देखा जाए तो भी न्यूक्लियोफाइल दो तरह के होते हैं। एक वो न्यूक्लियोफाइल जिनमें केवल एक डोनर एटम होता है, यानी कि पूरा मॉलिक्यूल या आयन होगा, लेकिन उसमें केवल एक ही एटम इलेक्ट्रॉन देता है।
डोनर साइट एक होती है, इसीलिए इनको मोनोडेंट न्यूक्लियोफाइल कहा जाता है। और दूसरे न्यूक्लियोफाइल वो होते हैं जिनमें एक से ज़्यादा मींस दो डोनर एटम होते हैं, वो कहलाते हैं हमारे ambident nucleophile. अभी हमने जाना था कि चार्ज के बेस पे न्यूक्लियोफाइल जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, तो हमने यहाँ पे दो कॉलम मेंटेन किए हुए हैं लेफ्ट में और राइट में। पहले वाला न्यूक्लियोफाइल जो है वो वो होगा जिसपे माइनस या नेगेटिव चार्ज होगा और दूसरे वाला न्यूक्लियोफाइल वो होगा जिसपे कोई चार्ज नहीं होगा। तो आइए इन एग्जाम्पल को हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लेफ्ट में C L minus, B R minus, I minus, R minus, ये कुछ बहुत सारे यहाँ पे आयंस हैं, इन सब पे माइनस चार्ज है, क्लियर है आपको। और राइट साइड में हमारे कुछ मॉलिक्यूल है like H two O, R O H, R O R, H two S, R S H, तो और यहाँ पे कुछ रिएजेंट भी दिए हुए हैं। तो दोनों को अगर देखा जाए, इन नेगेटिवली चार्ज आयंस को और इन न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स को, इन सब में आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर लोन पेयर दिखाया हुआ है, जो इलेक्ट्रॉन पेयर, ये लोन पेयर आप देख रहे हैं यहाँ पे इसकी वजह से माइनस चार्ज लगा है। इन मॉलिक्यूल में ऐसा नहीं है, तो यहाँ पे लोन पेयर आपको दिखाया हुआ है। तो ये मॉलिक्यूल या ये नेगेटिवली चार्ज आयन को कलेक्टिवली स्पीसीज कहा जाता है, और ये आयन एनायन और ये मॉलिक्यूल इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, लोन पेयर दे रहे हैं, और ये ही इनको बना रहा है न्यूक्लियोफाइल। क्या ये क्लियर है आपको? और यहाँ पे ये रिएजेंट है, ये एग्जाम्पल भी जरा ध्यान से देखिए। यहाँ पर ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है, ये हमारा ऑर्गेनोलिथियम है, ये हमारा लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड है। यहाँ पे हमने स्टार बनाया हुआ है जो आपको दिखा रहा है कि जिनके ऊपर स्टार बना है ये पोर्शन, यहाँ पे ये आर कार्बन वाला, यहाँ पे कार्बन वाला और यहाँ पे एच माइनस निकलेगा, हाइड्राइड एनायन। ये हमारे भी, ये रिएजेंट भी हमारे न्यूक्लियोफाइल की तरह, न्यूक्लियोफाइल का एग्जाम्पल है या फिर न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करते हैं, ध्यान रखिएगा। क्लियर है आपको? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। आइए अब बात करते हैं नोट की। नोट में हम जानेंगे उन खास चीजों को जो हमें न्यूक्लियोफाइल के बारे में पता होना जरूरी है। Negatively charged nucleophile is more stronger than its conjugated acid. For example, OH minus is stronger than H2O, NH2 minus is stronger than ammonia, etc. बच्चों, न्यूक्लियोफाइल के बारे में एक क्वेश्चन आता है जहां पे आपको पेयर दिए होते हैं और उन पेयर में बोलता है कि भैया बताओ कौन सा न्यूक्लियोफिलिक स्ट्रेंथ का या कौन सा nucleophilicity के लिए ऑर्डर ठीक होगा। तो वहां भी क्वेश्चन जो है वो इस कंसेप्ट से बना होता है कि अगर कहीं पे एनायन दिया हुआ है और उसका कॉन्जुगेटेड एसिड दिया हुआ है तो उस पेयर में आपको हमेशा ध्यान रखना है कि एनायन जो है वो मोर स्ट्रॉन्गर न्यूक्लियोफाइल होता है उसके पेरेंट मॉलिक्यूल या फिर कॉन्जुगेट एसिड से। जैसे आप यहाँ पे एग्जांपल के लिए देख सकते हैं, हाइड्रोक्सिल एनायन जो है ये मोर स्ट्रॉन्गर न्यूक्लियोफाइल है H2O पेरेंट मॉलिक्यूल से। क्लियर है? H2O जो है वो OH माइनस का कॉन्जुगेट एसिड है। तो आप देखिए, ध्यान रखिएगा कि वो एनायन हमेशा स्ट्रॉन्गर न्यूक्लियोफाइल होगा अपने पेरेंट मॉलिक्यूल या फिर कॉन्जुगेट एसिड से। आप देख रहे हैं कि NH2 minus जो है ये मोर स्ट्रॉन्गर न्यूक्लियोफाइल है अपने पेरेंट मॉलिक्यूल या फिर अपने पेरेंट कॉन्जुगेट एसिड से। तो NH3 जो है वो वीकर न्यूक्लियोफाइल होगा NH2 minus से। ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। अभी आपको बताया था लुईस बेस और न्यूक्लियोफिलिसिटी के बारे में, तो बच्चों ध्यान रखिएगा basicity is controlled thermodynamically but nucleophilicity kinetically. जो हमारी न्यूक्लियोफिलिक पावर होती है, न्यूक्लियोफिलिसिटी होती है, वो उसको काइनेटिक फैक्टर कंट्रोल करते हैं, लेकिन जो लुईस बेस की बेसिक नेचर या बेसिसिटी होती है वो कंट्रोल करी जाती है थर्मोडायनेमिक फैक्टर के थ्रू। इसके बारे में हम लोग अलग से वीडियो में बात करेंगे। अब यहाँ पे ऑर्डर ऑफ न्यूक्लियोफिलिसिटी दिया हुआ है, राइट से लेफ्ट की ओर यहाँ पे दो ऑर्डर दिखाए हुए हैं जहाँ पे आपका न्यूक्लियोफिलिक पावर या न्यूक्लियोफिलिसिटी बढ़ रही है। क्या ये क्लियर है? तो ये दो ऑर्डर अगर आप कर लेते हैं तो आपके बहुत सारे क्वेश्चन चुटकियों में हो जाएंगे। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। Organic compounds in which carbon atom is bonded with electronegative atom O N S by multiple bond, then they show nucleophilicity also. बच्चों ध्यान रखिएगा, बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड या ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल होते हैं जहां पे कार्बन एटम इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के साथ में मल्टीपल बॉन्ड बना के जुड़ा होता है, यानी कार्बन ऑक्सीजन के साथ हो या फिर नाइट्रोजन के साथ हो या फिर सल्फर के साथ में मल्टीपल बॉन्ड बना के अगर जुड़ा हुआ है, डबल या ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, तो वो कंपाउंड भी न्यूक्लियोफिलिक नेचर को शो करेगा, न्यूक्लियोफिलिक बन जाएगा। वो कैसे, एग्जाम्पल देख लेते हैं आइए हम। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा एल्डिहाइड है, कीटोन है, हमारा नाइट्राइल है, आइसोनाइट्राइल है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, आप देख पा रहे हैं ये हमारा एसिड क्लोराइड हो गया, ये हमारा एस्टर हो गया, ये हमारा एमाइड हो गया। बच्चों ध्यान से देखिए, इन सारे मॉलिक्यूल में कुछ खास बात क्या है कि कार्बन जो है वो इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन के साथ में जुड़ा हुआ है डबल बॉन्ड बना के, और नाइट्रोजन जुड़ा हुआ है कार्बन के साथ में, आप देख पा रहे हैं, जी हाँ, मल्टीपल बॉन्ड यानी कि ट्रिपल बॉन्ड बना के। तो ये सारे कंपाउंड जो हैं ये भी हमारा न्यूक्लियोफिलिसिटी को शो करेंगे, न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करेंगे। क्या ये क्लियर है आपको? तो बच्चों आज हमने जाना न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, कितने टाइप का होता है और उसके कुछ खास पॉइंट्स के बारे में। तो बच्चों जाते जाते एक बार फिर से रिवाइज करा देते हैं आपको। आपको स्टार्टिंग में बताया था during the classification of nucleophile की क्लासीफाई करने के दो तरीके होते हैं, चार्ज के बेस पे और दूसरा डोनर एटम के बेस पे। अब जरा एक बार ब्रीफिंग कीजिए और ध्यान से देखिए कि यहाँ पे चाहे वो चार्ज वाले हों या फिर न्यूट्रल हो। इन सब न्यूक्लियोफाइल में केवल एक ही एटम इलेक्ट्रॉन देगा, इलेक्ट्रॉन पेयर देगा। क्या यह आपको क्लियर है? तो बच्चों ये कहलाएंगे हमारे मोनोडेंट न्यूक्लियोफाइल। क्लियर है, ये मोनोडेंट न्यूक्लियोफाइल है। लेकिन वो दूसरे न्यूक्लियोफाइल होते हैं जिनमें एक से ज़्यादा डोनर एटम होते हैं, उनको एम्बाइडेंट बोलते हैं। तो अगली वीडियो में हम लोग जानेंगे ambident nucleophile के बारे में। जुड़े रहिए हमारे साथ nucleophiles के अगले पार्ट तक। जय हिंद बच्चों।